नमस्कार, स्वागत एवं अभिनंदन पुनः मेरे चैनल अक्षय ज्ञान पे। आज आपके समक्ष कक्षा दो की पुस्तक हिंदी में मैं कौन हूँ के अभ्यास को लेकर उपस्थित हुई हूँ। हम पहले पाठ का अध्ययन करेंगे, इसके बाद अभ्यास को देखेंगे। देखिए, मैं कौन हूँ, ये प्रश्न है कि मैं कौन हूँ, पूछ रहा है कि मैं कौन हूँ, तो आप लोग पहचानिए। देखिए चित्र में देखिए, ये देखिए चित्र को देखकर आप लोग अंदाज़ा भी लगा लेंगे और बता भी ले जाएंगे। शिक्षिका भी बच्चों को बहुत सारे प्रश्नों के माध्यम से इस चित्र में दिए गए हैं, पूछ करके उनको प्रकरण पर कि मैं कौन हूँ कि लेकर आ सकते कि ये वर्षा का पानी है, क्या है, बादल है। देखिए, मैं आसमान में छाए बादलों में रहता हूँ, मैं आसमान में छाए बादलों में रहता हूँ, वहाँ से बरस कर धरती पर चला आता हूँ। तो कितनी अच्छी बात कह रहा है कि मैं आसमान में छाए बादलों में रहता हूँ, वहाँ से बरसकर धरती पर चला आता हूँ। अपनी बात कह रहा है, तुम कागज़ की नाव बनाकर मुझ में ही तैराते हो। ठीक है, बच्चों से कह रहा है कि तुम कागज़ की नाव जो बनाते हो और मुझमें, तो अब बच्चे इसको आराम से बता लेंगे कि ये वर्षा का पानी है। बताओ मैं कौन हूँ? मैं स्रोतों से निकलता हूँ। मैं स्रोतों से, ये स्रोत होना चाहिए, स्रोतों होगा। मैं स्रोतों से निकलता हूँ, तालाबों और झीलों में जमा होता हूँ, नदियों में बहता हूँ, बहकर समुद्र में पहुँचाता हूँ, बहकर समुद्र में पहुँचाता हूँ, वहाँ से भाप बनकर उड़ जाता हूँ और बादल बनकर बरस जाता हूँ। बहुत ही सुंदर, बहुत ही अच्छी बात, एकदम फैक्ट है और बच्चों को पता होना चाहिए कि पानी कैसे बनता है, क्या होता है, भाप बनकर उड़ करके बादल बनकर बरसते हैं। पानी कहाँ कहाँ जाता है, देखिए क्या क्या करता है पानी, इसमें सब चीज़ बताई जा रही है। तालाबों और झीलों में जमा होता हूँ, पानी कहाँ इकट्ठा हो जाता है, तालाबों और झीलों में। नदियों में बहता हूँ, समुद्र बनकर पहुँचता हूँ, समुद्र बहकर समुद्र में भी जाता है। यानी पानी कहाँ कहाँ पहुँच जाता है, तालाब, नदी, झील और समुद्र। ठीक है, बताओ मैं कौन हूँ, पूछता है कि मैं कौन हूँ। <clears throat> मैं नल में आता हूँ, कुओं से निकाला जाता हूँ, बांधों में जमा होता हूँ। देखिए कहाँ कहाँ पानी आता है, नल से भी आता है पानी, कुओं से भी हम लोग बाल्टी डाल के पानी निकालते हैं, गांव में स्रोत होते हैं पानी के, कुआं। बताओ मैं कौन हूँ? तुम मुझसे ही हाथ मुंह धोते हो, नहाते हो, कपड़े धोते हो, प्यास लगने पर मुझे पीते हो, मुझसे ही तुम खाना बनाते हो। बताओ मैं कौन हूँ? तो बच्चे बता लेंगे कि कहाँ किससे खाना बनता है। बच्चे इसमें, शिक्षिका इसमें विभिन्न प्रकार के प्रश्नों को पूछ करके बच्चों को इसमें एंगेज कर सकती है और बता सकती है। बच्चे इसको बहुत अच्छे से मन लगा के बड़ी रोचकता के साथ इस पाठ का अध्ययन करेंगे और बहुत ही अच्छा है पाठ। देखिए चित्र भी बहुत अच्छे बने हुए हैं।
सभी पशु पशु पक्षी मुझे पीते हैं, किसान मुझसे ही पेड़ पौधों और फ़सलों को सींचते हैं। यदि पानी नहीं होता, पेड़ पौधे नहीं होते, हम श्वास कैसे लगते, श्वास कैसे लेते? और साथ ही अगर फ़सलें नहीं होती तो हम भोजन कैसे करते? नहीं, जीवन हमारा कैसे संभव है बिना पानी के? मछलियाँ मुझमें ही रहती हैं, बताओ मैं कौन हूँ? मेरी ज़रूरत सभी को है, अगर मैं साफ रहूँ तो तुम भी स्वस्थ रहते हो। यदि पानी साफ है तो हम भी स्वस्थ रहते हैं, अगर पानी गंदा है तो हमें कितनी प्रकार की बीमारियाँ आ जाती हैं। तुम मुझे गंदा कर दे, कोई मुझे गंदा कर देगा तो बीमार हो जाओगे, इसलिए मुझे सदा साफ रखना, जितना ज़रूरी हो उतना ही प्रयोग करना। सबसे पहली बात है कि मुझे सदा साफ रखना, जितना ज़रूरी हो उतना प्रयोग करना। ऐसा नहीं नल खोला, एक गिलास पानी लेना था, बाकी नल बहता रहा पानी। आप ब्रश कर रहे हो, नल खोल दिया और पानी बह रहा है, ब्रश करने में बहुत टाइम लग जा रहा है, यानी पाँच मिनट पानी बह रहा है, तभी तुम स्वस्थ और प्रसन्न रहोगे। यानी अगर पानी का सही उपयोग करोगे तो सभी प्रसन्न रहेंगे, तुम नहीं सारी दुनिया प्रसन्न रहेगी। अब तुम जान गए कि मैं कौन हूँ, जरा मेरा नाम बताओ। पानी, वर्षा का पानी, पानी। तो ये बहुत ही अच्छा पाठ है। हमें पानी कहाँ कहाँ से मिलता है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये। देखिए, झीलों से, झीलों, तालाबों, नदियों, ठीक है, नदियाँ हो गया, समुद्र, ठीक है, कुआँ से और नल से, है ना, इतनी जगह से हम पानी को निकालते हैं। चार ऐसे शब्द बनाओ जिनके बाद नी आता है, जैसे पानी, कहानी, रानी, ठीक है, मेहरबानी, ठीक है, महारानी, और एक और बनाना है नी से। पानी हो गया, रानी, मानी, आ, सानी होता है, एक शब्द होता है सानी, ठीक है, जो आ, सानी समझते हो आप लोग क्या होता है, जो गाय को दी जाती है बना करके, आटा चोकर मिला करके, उसको सानी बोलते हैं। ये बुंदेलखंडी वर्ड है, ठीक है। पानी के बारे में तीन वाक्य अपनी कॉपी में लिखो। देखो, पानी ठंडा होता है, पानी का, पानी को साफ रखना चाहिए, पानी बर्बाद नहीं करना चाहिए।
जितने पानी की आवश्यकता हो, जितने पानी की आवश्यकता हो उतना ही प्रयोग करें। मतलब जितना गिलास में पीना उतना ही निकालें। <clears throat> अब देखिए तुम पानी की बर्बादी कैसे रोक सकते स्कूल में आप किसी नल को खुला मत छोड़िए, किसी नल को खुला नहीं छोड़ें, ठीक है। सबसे बड़ी बात, स्कूल में बहुत सारे नल लगे रहते हैं, उसको पानी अगर छोड़ देंगे खुला तो पानी बर्बाद होगा। घर में देखिए, घर में पानी की बर्बादी कैसे रोक सकते हैं? जितनी आवश्यकता हो, जितनी आवश्यकता हो उतना ही गिलास में लें। अब जैसे आरओ की बात करेंगे तो हम आरओ का जो पानी होता है, इसमें हम बहुत डिटेल में नहीं बता रहे, सिर्फ ऐसे ही बताते रहे कि <clears throat> जो आरओ का पानी होता है उसका उपयोग हम घर में झाड़ू पोछा में, बर्तन धुलने में, पौधों को डालने में, यानी आरओ के पानी को इसमें लिख देती हूँ। आरओ के पानी को घर में बर्तन धुलने में, बर्तन धुलने में, ठीक है, पौधों में, ठीक है, कूलर में, ठीक है, और हो गया साफ सफाई में प्रयोग करें, तो इससे हमारा पानी बच जाएगा। आसपास पानी की बर्बादी कैसे रोक सकते हैं? जैसे किसी की टंकी बह रही है, पानी खुला, पानी को खुला ना रखें, खुला ना छोड़ें, ठीक है। सबसे बड़ी बात, आसपास तो ऐसे ही रखेंगे, कोई भी पानी बह रहा हो तो उसे बंद कर दें, बहते हुए पानी को बंद कर दें, बहते हुए पानी की टंकी बंद कर दें। अब देखिए इसमें है पढ़ो, पानी का जल नीर, ये पर्यायवाची है, नाव का नैया नौका। पानी पर कोई कविता अपनी सहेली मित्र को सुनाओ, तो ये आप बनाइएगा। चित्र को देखो, सोचो बंदर ऐसा कर सकता तो हम क्यों नहीं। तो इसमें बहुत सारी चर्चा परिचर्चा हो सकती कक्षा में।
बच्चों से पानी की उपयोगिता पर चर्चा करें। गंदे पानी से होने वाली हानियों को समझने का अवसर भी बच्चों को दें। पानी के सीमित उपयोग के बारे में बच्चों को जागरूक बनाएँ। अब सीमित उपयोग वही है कि जितना हमें आवश्यकता उतना हम उपयोग करें। ऐसा नहीं कि बाल्टी भर दी, बहरा पानी, वो नहीं। अब देखिए जी पार्ट है, इसमें से कुछ ऐसी चीज़ें बताना चाह रही हूँ कि जैसे बादल है। देखिए बादल है, आसमान है, इन सब के क्या होंगे? पर्यायवाची शब्द। ठीक है, अब ये नाव हो गई, जैसे नैया नौका और स्रोत, जैसे अब हम तालाब, नदियाँ, ठीक है, समुद्र, इन सब के पर्यायवाची होंगे बादल। और बच्चों को ये गृह कार्य में हम दे सकते हैं कि इन सब के पर्यायवाची आप लोग ढूंढ करके लाइए, घर से पूछकर, माता पिता से, किसी भी तरह से। और भी बता रही हूँ कौन कौन से हैं, जैसे कपड़े, ठीक है, ये हो गया। पक्षी, जैसे खग विहग वगैरह जो होते हैं, इस तरह से। पेड़ पौधे, अब पेड़ का भी आप बना सकते हो, ठीक है, पेड़ का हो गया। इन सब के क्या बनाने हैं आप लोगों को, सारे बच्चों को ये होमवर्क दी जाएगी, क्या देना है, इन सब के पर्यायवाची लिख के लाइए। तो ये गृह कार्य हो जाएगा बच्चों के लिए। गृह कार्य देते समय इन सब का विशेष ध्यान रखें, एक एक दो दो, जैसे इसमें बताया है, पानी का जल नीर, नाव का नैया नौका। इसी तरह से तालाब को क्या कहते हैं, पशु पक्षी, जो पक्षी होते हैं खग विहग जैसे कहते हैं, तालाब को और क्या कहते हैं, ठीक है, जैसे समुद्र नदी को और क्या बोलते हैं, तो इन सबको और क्या बोलते हैं ये ढूंढेंगे तो इससे उनको थोड़ा सा जिज्ञासा होगी कि और क्या कहा कहा जाता है। तो इस तरह का कार्य बच्चों को देना चाहिए। धन्यवाद।